फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के साथ में टाइम टेस्टेड रेमिडी शेयर करने वाली हूँ जो की है रीच गोड से बना यह 100% इफेक्टिव है अगर आपके बाल सफेद हो चुके हैं तो सफेद बालों की जितनी भी समस्य है इन सारी चीजों को यह सौल्व कर देगा सो फ्रेंड्स यहां पे हमें लेना है तूरई जैसे कि आप देख सकते हैं और तूरई का सिर्फ और सिर्फ छिलका हमें यहां पे निकाल कर ले लेना है इन छिलकों में प्याया जाता है विटामिन और भरपूर मातरा में हमारे बालों को रिवर्स करने के लिए सफेद बाल का जो तुरई का हमने यहां पे पील कर रहे हैं यह बहुत ही ज़ादा बेस्ट है तो फ्रेंड्स यह थोड़ा सा टाइम टेकिंग है बनाना लेकिन यह बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं और फ्रेंड्स इसी बात पे जरूर करिएगा लाइक और शेयर और सब्सक्राइब अगर आप चैनल पे नए हैं तो कॉमेंट करके अपनी फीड़बैक जरूर शेयर करिएगा इसे यूज करने के बाद तुरई जिसे की रिजगोड कहा जाता है यह बहुत ज़ादा इफेक्टिव इंग्रिडियन्ट है जो हमारे बालों को प्रिमेच्वर ग्रेंग हैर को डिले करता है और उसे रिवर्स भी करता है यहाँ पे तुरई का जो चिलका होता है उसे मैंने इस तरह से पील करके रख लिया है अब क्या करना है इसे मैं धूप में रख दूंगी दो से तीन दिन के लिए ताकि यह अच्छी तरह से ड्राय हो जाए तो फ्रेंड देखिये मैंने यहाँ पे इसे धूप दिखा दिया था धूप दिखाने के बाद यह कुछ इस तरह से ड्राय हो चुका है यह बहुत अच्छी तरह से आपके scalp में root पे इसे apply करना है किस तरह बनाना है इस remedy को वो सारी चीज़े में आप लोगों को आगे share करूंगी तो पूरी वीडियो को end तक जरूर देखिए इसे अच्छी तरह से dry करने के बाद देखिए friends यह अपने हाथों से ही जैसे आप अपने हाथों में लेंगे यह धूप की किरनों से अच्छी तरह से जब सूख जाती है तो यह आपके हाथों में आते ही पूरा अच्छे से तूटना शुरू हो जाती है अब क्या करना है यहाँ पे हमें एक container लेना है mixer grinder लेना है और उसके अंदर इसका एक बहुत अच्छा सा fine paste बना कर ready कर लेना है तूरही में एक ऐसे medicinal properties पाई जाती है जो कि हमारे बालों को permanent solution देती है जो सफेद बाल हो चुके हैं उन सारी चीजों से यह बचाती है और आपके बाल अगर बहुत तेजी से ज़ड रहे हैं बाल डेंडर्फ की problem है चाहे तो बालों में गंजापन सिर में गंजापन आ गया है तब यह treatment बहुत अच्छा सा काम करता है यहाँ पे हमें powder बनाने के बाद देखें यहाँ पे एक pan लेना है और इस pan में आपको नारियल का तेल डालना है तो चार चमच आप बड़े नारियल का तेल डाल दीजिए coconut oil में ही इसे आपको बनाना है और जो हमने यहाँ पे तुरई ready करके रखा है इसका powder और हम यहाँ पे one tablespoon के according तुरई का powder जो है इसे ले ले लेंगे और इस नारियल के तेल में अच्छी तरह से इसे पका लेंगे तो फ्रेंड हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि यह जो तुरई का color है वो change ना हो जाए अच्छी तरह से जब यह पूरा इसका जो color है वो oil में infused हो जाएगा that means इसके जो good है जो तत्व है वो सारी चीजे जैसे ही oil में infused होना शुरू हो जाएंगे उसके बाद आप gas के flame को बंद करेंगे so friends आपको इसे लगाना कैसे है जब भी आप night time में सोने जाते हैं friends तो अच्छी तरह से इसे आपके scalp में root पे massage करें अगर आपके बाल सफेद हैं तब यह आपके बालों को reverse करने का बहुत अच्छा सा काम करेगा यह time tested remedy है दोस्तों इसे बहुत सारे लोग use कर रहे हैं इसका benefit ले रहे हैं तो आप ज़रूर इसका benefit लीज़े इवन मैं खूद personally इसे use करती हूँ तो देखे friends मैं आप लोगों के साथ मैं इसे share कर रही हूँ मैं अपने husband के बालों पे अपने बालों पे इन सारी चीजों का use कर रही हूँ इसे अच्छी तरह से extender के help से हम यहाँ पे चान लेंगे चानने के बाद आप इसे एक container में feel करके रख लीजिए और जब भी आप night में सोने जाते हैं उस time पे जिस तरह से आप oiling करते हैं हफते में तीन दिन इस oiling इसे अपने बालों पे अच्छी तरह से oiling करिए massage करिए और देखे फ्रेंड्स इसका color भी इस तरह से change हो गया है यह बहुत ही best तरीका है जो कि आप अपने बालों को जीवन भर के लिए काला बनाए रख सकते हैं तो फ्रेंड्स यह natural तरीके से आपके बालों को काला करेगा आपके बालों को reverse करेगा जो gray hair की problem है बाल अगर तूटते हैं बाल अगर आपके बिल्कुल भी बालों में strength है नहीं है जान नहीं है और hair fall के अगर बहुत ज़्यादा समस्या है तो इस oil को आप ज़रूर यूज़ करिएगा फ्रेंड्स सो देखे हमने यहाँ पर इसे prepare कर लिया है और यह melanin production को increase करने का सबसे अच्छा काम करती है क्योंकि तूरेई में rich मातरा में antioxidant पाया जाता है जो कि हमारे hair को boost करती है vitamin provide करती है और इसमें एक बहुत अच्छा सा melanin product होता है जो कि copper containing होता है जिससे कि हम अपने food में भी लेते हैं इसके अंदर vitamin A, C, E भरपूर मातरा में होती है इसलिए इसका intake भी करिए जैसे कि तूरेई की सबजी बनाके भी खाईए और साथी साथ इसका oil बनाके इसे prepare करके अपने बालों पे लगाईए और यह आपको 100% result देंगे friends आज की DIY home remedies कैसी लगी जरूर बताईएगा comment करके